कुरुंतियों के नाम पौलुस प्रेरित की दूसरी पत्री आठवा अध्याए अब हे भाईयों हम तुम्हें परमेश्वर के उस अनुग्रह का समचार देते हैं जो मक्य दुनिया की कलिस्याओं पर हुआ है कि कलेश की बड़ी परिक्षा में उनके बड़े आनंद और भारी कंगाल पन के बढ़ जाने से उनकी उदारता बहुत बढ़ गई और उनके विशय में मेरी यह गवाही है कि उन्होंने अपनी सामर्त भर बरन सामर्त से भी बाहर मन से दिया और इस दान में और पवित्र लोगों की सेवा में भागी होने के अनुग्रह के विशय में हम से बार बार बहुत बिंती की और जैसी हमने आशा की थी वैसी ही नही बरन उन्होंने प्रभू को फिर परमेश्वर की इच्छा से हम को भी अपने तई दे दिया। इसलिए हमने तीतुस को समझाया कि जैसा उसने पहले आरम किया था, वैसा ही तुम्हारे बीच में इस दान के काम को पूरा भी कर ले। सो जैसे हर बात में अर्थात विश्वास, वचन, ग्यान और सब प्रकार की यत्न में और उस प्रेम में जो हम से रखते हो, बढ़ते जाते हो, वैसे ही इस दान के काम में भी बढ़ते जाओ। मैं आग्यक रीती पर तो नहीं, परंतु औरों के उत्साह से तुम्हारे प्रेम की सच्चाई को परखने के लिए कहता हूँ, तुम हमारे प्रभु इश्यमसी का अनुग्रह जानते हो, कि वह धनी होकर भी तुम्हारे लिए कंगाल बन गया, ताकि उसके कंगाल हो जाने से तुम धनी हो जाओ, और इस बात में मेरा विचार यही है, क्योंकि यह तुम्हारे लिए अच्छा है, जो एक वर्ष से, ना तो केवल इस काम को करने ही में, परंतु इस बात के चाहने में भी प्रथम हुए थे, इसलिए अब यह काम पूरा करो, कि जैसा इच्छा करने में तुम तयार थे, वैसा ही अपनी अपनी पूंजी के अनुसार पूरा भी करो, क्योंकि यदि मन के तयारी हो, तो दान उसके अनुसार ग्रहन भी होता है, जो उसके पास है, ना कि उसके अनुसार जो उसके पास नहीं, यह नहीं कि औरों को चैन और तुम को क्लेश मिले, पर जैसा लिखा है कि जिसने बहुत बटोरा उसका कुछ अधिक न निकला और परमेश्वर का धन्यवाद हो जिसने तुम्हारे लिए वही उत्सा तितुस के हिर्दे में डाल दिया है कि उसने हमारा समझाना मान लिया बरन बहुत उत्सा ही होकर वह अपनी इच्छा से तुम्हा हुआ है और इतना ही नहीं परन तु वह कलीश्या से ठहराया भी गया कि इस दान के काम के लिए हमारे साथ जाए और हम यह सेवा इसलिए करते हैं कि प्रभू की महिमा और हमारे मन के तैयारी प्रगठ हो जाये हम इस बात में चौकस रहते हैं, कि इस उदारता के काम के विशय में, जिसकी सेवा हम करते हैं, कोई हम पर दोश न लगाने पाए, क्योंकि जो बातें केवल प्रभु ही के निकट नहीं, परंतु मनुश्यों के निकट भी भली हैं, हम उनकी चिंता करते हैं, और हमने उसके सा अपने भाई को भेजा है, जिसको हमने बार बार परक्के बहुत बातों में उत्साही पाया है, परंतु अब तुम पर उसको बड़ा भरोसा है, इस कारण वह और भी अधिक उत्साही है, यदि कोई तीतुस के विशय में पूछे, तो वह मेरा साथी और तुमारे लिए मेर सहकर्मी है, और यदि हमारे भायों के विशय में पूछे, तो वे कलिस्याओं के भेजे हुए और मसी की महिमा है, सो अपना प्रेम और हमारा वह घमंद, जो तुमारे विशय में है, कलिस्याओं के सामने उन्हें सिध्ध करके दिखाओ.